Hi everyone, YouTube channel Bakebyseema में आपका फिर से स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी बहुत ही इजी घर में मिलने वाली चीज़ों से बनी हुई है। आज हम बनाएंगे आटा गुड़ केक। इसको बनाने के लिए गुड़ को सबसे पहले बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। गुड़ को चॉप करने के बाद इसमें गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी में डिजोल्व इस गुड़ के डिजोल्व होने के बाद इसको हम छान लेंगे। छानने से इसकी सारी इम्प्योरिटी अलग हो जाएगी। फिर इसको रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। रूम टेम्परेचर पर आने के बाद हम इसमें थ्री टेबल स्पून घी और थ्री tbsp refined oil मिलाएंगे, जिसमें कोई शार्प स्मेल ना हो। अब हम gehun Ka Aata लेंगे और गेहूं के आटे के अंदर one tablespoon baking powder and half tablespoon baking soda डालेंगे। इसको डालने के बाद हम गुड़ सिरप में इसको सीव कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें मिक्स करने के लिए दूध का यूज करेंगे। ड्राई केक में स्पाइसेस का टेस्ट भी बहुत अच्छा जाता है। इसमें दालचीनी पाउडर, jayfal powder भी ऐड कर सकते हैं। इससे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाता है। ड्राई ingredients को सीव करना बहुत ही ज़रूरी होते हैं। इससे इसमें एरिएशन होता है। एरिएशन से हमारा स्पंज बहुत ही अच्छा फ्लफी हो बनता है। इसमें दूध डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बैटर की कंसिस्टेंसी हमें थिक ही रहनी है। टी टाइम केक की कंसिस्टेंसी नॉर्मल स्पंज बनाते हैं उससे कंसिस्टेंसी उसकी थिक ही होती है। इस तरह हम थोड़ा-थोड़ा दूध मिक्स करके इसका बैटर तैयार कर लेंगे और इसमें हम वन टेबल स्पून इलायची पाउडर और थ्री tbsp desiccated coconut भी डालेंगे। इससे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाएगा। और इसका सारा मेज़रमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और जब भी हम बैटर बनाते हैं तो पानी या दूध जिससे भी हम बैटर बनाते हैं उसका कोई फिक्स मेज़रमेंट नहीं होता है, क्योंकि कई बार मैदा और आटा जो भी हम लेते हैं कई बार ज़्यादा पानी ऑब्जॉर्व करते हैं, कई बार कम करते हैं, तो हमेशा हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है।
बैटर बनाना शुरू करने से पहले हम केक टिन को सबसे पहले रेडी करके रखेंगे। उस पर ऑयल स्प्रेड करके और मैदा से डस्टिंग कर देंगे ताकि हमारा केक चिपके नहीं, या हम बटर पेपर का यूज कर सकते हैं। इन दोनों ही तरीक़ों से अपना केक अच्छे से डीमोल्ड हो जाता है। हाफ टेबल स्पून इसमें जायफल का पाउडर डालेंगे। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, हम इसको कभी भी घर में ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए कोई भी चीज़ हमें बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और सबको बहुत ही पसंद आती है। अब हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब हम इसको केक टिन में ट्रांसफ़र कर देंगे। बीच में डाल के चारों तरफ इसको स्पैचुला की हेल्प से फैला देंगे। और हमने O T G one eighty degree पर 10 मिनट के लिए प्री हीट करके रखा है और ओटीजी में इसको 25 से 30 मिनट तक बेक होने में लगता है। इसी तरह हम इसको गैस पर भी बेक कर सकते हैं। कढ़ाई या कुकर को 10 मिनट के लिए प्री हीट करके और गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। एयर पास होगी तो केक अच्छे से बेक नहीं हो पाएगा, बीच में से कच्चा रह जाएगा या दब जाएगा। बर्तन का ढक्कन उस पर फिक्स होना चाहिए, उसमें एयर पास नहीं होनी चाहिए। बैटर को केक टिन में ट्रांसफ़र करके इसके ऊपर हम गार्निश के लिए ड्राई फ्रूट डाल देंगे। ड्राई फ्रूट डालने के बाद हम इसको बेक करने के लिए रख देंगे। ये देखो हमारा केक बन के रेडी हो चुका है। Super soft, tasty and healthy. ये देखो मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, ये अच्छे से राइज हुआ है, बहुत ही फ्लफी बना है। हमने इसमें सारी घर की चीज़ें ही यूज की है।
ये देखिए कितना स्पंजी है। आप भी बनाइए, खाइए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपकी ये रेसिपी कैसी लगी। Happy cooking. राधे राधे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।